हेलो एवरीवन, आज की जो हमारी वीडियो है वो है POCSO Act 2012। 2012 का जो एक्ट है इसके बारे में हम One-liner क्वेश्चन में इसको एक्ट को डिस्कस करेंगे। आज की जो वीडियो है ये हमारी पहली वीडियो है, हम वीडियो वाइज इस एक्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे सो that कि इसमें सारे जो क्वेश्चन हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के जो एग्जामिनेशन पैटर्न है उसमें आप अटेम्प्ट कर पाओ। सो वीडियो बाय वीडियो इस एक्ट को हम कंप्लीट करेंगे। एक्ट को हम जो, जो Most Important एक्ट है इन जो चाइल्ड रिलेटिंग लेजिस्लेशन है, बच्चों के रिलेटिंग जो लेजिस्लेशन है उसको लेके POCSO Act है वो एक Most Important लेजिस्लेशन है, Most Important रेलेवेंट है बच्चों की लेजिस्लेशन को लेके। तो इस एक्ट को हम डिटेल में करेंगे। सो डिटेल में करने के लिए इसको हम वीडियो वाइज वीडियो वाइज इसको करेंगे। तो आज की जो हमारी पहली वीडियो है, वीडियो नंबर एक है One-liner क्वेश्चन के ऊपर। इसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप पैटर्न में इसको क्वेश्चन आएंगे, तो हम इसको One-liner के तौर पे ही करेंगे। तो सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म क्या है, what is the full form of POCSO Act. तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है the protection of children from sexual offence act 2012। The protection of children from sexual offence act 2012, ये इस एक्ट की फुल फॉर्म है। इसको हम छोट जो शॉर्ट फॉर्म में उसको हम कहते हैं POCSO Act. ये POCSO Act है, जो सेकंड क्वेश्चन है हमारा कि ये POCSO Act है ये कब होंद में आया, कब इसको इम्प्लीमेंट हुआ, कब इन्फोर्स हुआ, किसी भी तरह में आप इसको फोर्स इन्फोर्समेंट कह लो, इम्प्लीमेंट कह लो, ये कब इन्फोर्स हुआ। तो ये 14 नवंबर 2012 को ये एक्ट है वो इन्फोर्समेंट में आया। इस एक्ट का नंबर क्या है, जो क्वेश्चन थर्ड है कि what is the act number of POCSO Act. Act number 32 of 2012, 32 नंबर 2012 का ये एक्ट है। कोई नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what are the objective of POCSO Act. जो इसके जो मेजर ऑब्जेक्टिव हैं वो है कि चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट करना फ्रॉम सेक्सुअल असाल्ट के जो ऑफेंस है उनसे प्रोटेक्ट करना, सेक्सुअल हरासमेंट है और जो पोर्नोग्राफी है उनसे ये प्रोटेक्ट करना बच्चों को, और साथ के साथ में इसके लिए स्पेशल कोर्ट है ट्रायल के लिए, ऐसे जो ऑफेंस हैं बच्चों के साथ होते हैं उन ऑफेंस को लेके स्पेशल कोर्ट की एस्टेब्लिशमेंट गठन करना इस एक्ट का जो मेजर ऑब्जेक्टिव है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, POCSO Act 2012 is applicable to, किसके ऊपर एप्लीकेबल है? होल ऑफ इंडिया, क्योंकि ये इसकी एप्लीकेबिलिटी, इसकी एक्सटेंट कहाँ तक है इस एक्ट की, एक्सटेंट वो है होल ऑफ इंडिया, यानी कि ये पूरे भारत में ये एक्ट लागू है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस एक्ट के तहत जो पहले इसकी नॉन एप्लीकेबिलिटी होती थी POCSO Act की जे एंड के के ऊपर, इस एक्ट में पहले वर्डिंग की थी, वर्डिंग था कि except the state of Jammu and Kashmir, ये एक्ट एप्लीकेबल था whole of India except the state of Jammu and Kashmir. तो ये वर्डिंग है except the state of Jammu and Kashmir, ये कब ओमिट की गई, इट मीन्स जिसकी जो नॉन एप्लीकेबिलिटी है फॉर जे एंड के के ऊपर वो कब खत्म करी गई, कौन से एक्ट के थ्रू खत्म करी गई। तो इसका आंसर है एक्ट नंबर 34 ऑफ 2019, जो कि Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 है। इसके थ्रू इस एक्ट की जो एप्लीकेबिलिटी है वो थ्रू आउट इंडिया करी गई। तो जो जम्मू एंड कश्मीर है उस जो वर्ड है वो ओमिट किया गया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से साल में POCSO Act 2012 है वो अमेंड किया गया पार्लियामेंट के द्वारा में। 2019 में the protection of children from sexual offence amendment act 2019 में इसको अमेंड किया गया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चाइल्ड की जो डेफिनेशन है POCSO Act के तहत क्या है। आंसर है कि कोई भी पर्सन जिसकी एज 18 साल से कम है, any one person below the age of 18 years of age, 18 साल के कम उम्र के जो पर्सन हैं उनको बच्चे की कैटेगरी में रखा गया है एज पर POCSO Act. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेंडमेंट एक्ट 2019 के तहत किस सेक्शन में चाइल्ड पोर्नोग्राफी की जो डेफिनेशन थी वो ऐड करी गई है 2019 के एक्ट में। तो ये क्लॉज डी ए सेक्शन 2 जो कि डेफिनेशन पार्ट बताती है, सेक्शन 2 डेफिनेशन पार्ट की बात करता है, उसमें क्लॉज डी ए है उसको 2019 की अमेंडमेंट एक्ट में ऐड किया गया, जिसमें चाइल्ड पोर्नोग्राफी की डेफिनेशन है उसको ऐड किया गया। आज की इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है कि किस इंटरनेशनल कन्वेंशन के बेस पे POCSO Act है वो बेस है, एनेक्ट किया गया है, किस इंटरनेशनल कन्वेंशन के बेस पे। तो आंसर है convention on the right of child by United Nation, जो कि इंडिया ने जिसको साइन किया था 11 दिसंबर 1992 को, चाहे convention on the right of child है जो कि यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली द्वारा अडॉप्ट की करी गई करी गई थी, उसको 1992 में इंडिया ने उसके ऊपर जो अपनी सहमति बनाई थी। तो इस जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है इसको बेस मानते हुए POCSO Act 2012 की है वो एनेक्टमेंट करी गई थी। तो ये आज की हमारी वीडियो है 10 क्वेश्चन की। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.